Hello student, welcome to our YouTube channel. तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम लोग। हमारे जो चैप्टर नंबर फाइव है उसका लास्ट हमने आ, बहुत सारा डिमांड आ रहा है कि आप मैम ये करवाइए, क्वेश्चन आंसर भी प्रोवाइड करा दीजिए। तो मैं पहले क्वेश्चन आंसर करवा देती हूँ, फिर मैं आ, कोशिश करूँगी कि जल्दी ही आप लोग के लिए वीडियो भी जितना जल्दी मैं करा सकूँ। ठीक है, तो आज है MCQ, सही उत्तर चुनकर लिखिए, जो विकल्प वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वो आज मैं लेके आई हूँ, तो उसके आंसर मैं यहाँ पर प्रोवाइड करा दे रही हूँ। ये बुक से ही है। मैं कोशिश करूँगी कि जो एक शब्द या एक वाक्य में जिसका उत्तर लिखना होता है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं, उसको मैं एक्स्ट्रा भी आप लोग के लिए लेके आऊँ। MCQ और एक शब्दों वाले जो प्रश्न उत्तर होते हैं, means very short type question answer, question with answer, तो वो मैं ज़्यादा लेके आऊँगी, क्योंकि इससे क्या होगा कि आप लोगों को पूरा चैप्टर रिवीजन में आ जाएगा और आप आंसर भी कर सकते हैं खुद से। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी में जीवों और उनके संगठनों के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन जिन स्तरों में होता है वो है, वो तो राइट आंसर है ये बी नंबर। ठीक है, और पारिस्थित पारिस्थितिकी की क्रियात्मक इकाई क्या है, यानी इकोसिस्टम का, इकोलॉजी का पारिस्थितिकी यानी कि उसकी क्रियात्मक इकाई क्या है, तो वो परितंत्र है। ए नंबर उसका राइट आंसर होगा। फिर ध्रुवीय भालू पोलर बियर शीत ऋतु में क्या करता है, तो वो शीत निष्क्रियता करता है, निष्क्रियता करता है, जो राइट आंसर है। उष्ण कटिबंधीय जंतुओं में अधिकतम में अधिकतम वृद्धि किस ऋतु में होती है, तो वो है बसंत ऋतु में होती है। ठीक है, कोनधारी वृक्ष का उदाहरण क्या हो सकता है, तो वो है साइकस। जन्म दर और मृत्यु मृत्यु दर के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है, इसी को आबादी वृद्धि कहा जाता है। ठीक है, नाइट्रोजन युक्त यौगिक से अमोनिया बनने की क्रिया क्या कहलाती है, तो उसको हम लोग देखते हैं। नाइट्रोजन युक्त यौगिकों से अमोनिया बनने की क्रिया को कहा जाता है, थोड़ा कंफ्यूजन होता है ना नाइट्रिफिकेशन और अमोनियफिकेशन में। अमोनिफिकेशन और नाइट्रिफिकेशन दोनों अलग अलग प्रोसीजर है। अब कार्बन स्वांगीकरण तो होगा होगा ही नहीं, अपघटन भी नहीं होगा। तो दोनों का डिफिनेशन ये हमें बताता है। अमोनिफिक अमोनिफिकेशन का जो डिफिनेशन होता है वो होता है कि ammonification refers to an chemical, any chemical reaction in which NH2 groups, NH2 groups is converted into ammonia or its ionic form or ammonia as an end product of ammonia end product होता है। देखिए अमोनिफिकेशन क्या होता है कि हमें बताता है कि कोई केमिकल रिएक्शन में जो NH2 group होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और जो लास्ट ये या फिर उसके आयनिक फॉर्म में, जैसे NH4 में या NH2 में, इस तरह से कन्वर्ट आयनिक फॉर्म यानी उनका उनका चार्जेज होगा। ठीक है, और अमोनिया क्या होता है कि उसका इन प्रोडक्ट होगा, जो लास्ट में जो बनेगा वो इन प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्या होगा, अमोनिया होगा, ठीक है। और नाइट्रिफिकेशन हमें क्या बताता है कि the process in which bacteria in the soil, जो बैक्टीरिया होता है मिट्टी में, use oxygen to change compound of nitrogen. वो क्या करते हैं कि जो ऑक्सी जो बैक्टीरिया होते हैं सॉइल में यूज ऑक्सीजन, वो जो ऑक्सीजन का यूज़ करके नाइट्रोजन के साथ एक कंपाउंड बनाते हैं जो dead plants in dead plant dead plants के साथ मिलके, उनके मटेरियल्स के साथ मिलके, और उसके बाद उसको कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रेट्स में, और in which plants can be then absorb as food, जो कि प्लांट्स उसको फूड के रूप में उसको एब्जॉर्ब करते हैं। तो दोनों का प्रोसीजर, दोनों जो प्रोसेस है वो अलग-अलग होता है। तो राइट आंसर आप लोग खुद तय करिए कि क्या होगा। तो राइट आंसर मैं ही बता देती हूँ आप लोगों को कि नाइट्रोजन युक्त यौगिकों से, ध्यान देने की बात है, नाइट्रोजन युक्त यौगिकों से अमोनिया बनने की क्रिया को अमोनिफिकेशन कहा जाता है, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा हमारे पास बी नंबर, ठीक है। उसके बाद है वायुमंडल के स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाला सहजीवी जीवाणु क्या होता है? उस चीज़ का नाम है राइजोबियम, हम लोग सभी जानते हैं। एक उच्च उपभोक्ता क्या है? एक उच्च उपभोक्ता है बाघ, ठीक है। किसी परितंत्र में हरे पेड़ पौधों को क्या कहा जाता है? तो हम लोग क्या जानते हैं? उत्पादक कहा जाता है। किसी भी इकोसिस्टम के में पेड़ पौधे ही सबसे बड़े उत्पादक होते हैं। पारितंत्र में विघटन का कार्य कौन करता है? जो सबसे लास्ट में जो किसी भी चीज़ को विघटित कर देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, वो है जीवाणु, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं नेक्स्ट वाले ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में कि वो क्या है। पशुओं का बाह्य परजीवी क्या है? पशुओं का बाह्य परजीवी है जोंक। एक परजीवी पौधा क्या है? कसकुटा है। किसी परितंत्र के संरचनात्मक दो अवयव क्या हो सकते हैं? जैविक और अजैविक हो सकते हैं। पारितंत्र में विविध पोषी को क्या कहा जाता है? विविध पोषी को उपभोक्ता कहा जाता है। पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह किस दिशा में होता है? पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है, हाँ, ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह जो होता है वो होता है एक देश, एक दिशा में या एक दैशिक हो सकता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ए नंबर। वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत हम लोग सभी जानते हैं 78% अबाउट है। बी नंबर होगा राइट आंसर। दुनिया का 90% भोजन कितनी प्रमाणित खाद्य किस्मों के द्वारा होती है? तो 15%, 15 प्रमाणित खाद्य किस्मों के द्वारा होती है, परसेंट नहीं सॉरी, 15 प्रमाणित खाद्य किस्मों से होती है, यानी 15।
अनवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत क्या है? कोयला। वायुमंडल में ऑक्सीजन की प्रतिशत कितनी है? तो हम लोग सभी जानते हैं ट्वेंटी पॉइंट सिक्स ज़ीरो। तो इस तरह से हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस किए, ठीक है। I hope so कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और नहीं आने पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं एक शब्द very short type question and with answer जरूर लाऊंगी और बहुत जल्दी ला रही हूँ, तो आप प्लीज़ हमारे इस चैनल को देखिए, इसे जितना हो सके लाभ लीजिए और भी बच्चों को बताइए ताकि उन्हें भी इस चैनल के माध्यम से बहुत कुछ सीखने को मिले, ठीक है। ओके, तो स्टडी करिए क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है और अच्छे से करिए, ठीक है, ताकि अच्छे नंबर आए और हमें बताइए कि आपको कितने साइंस में नंबर आ रहे हैं, ठीक है। Okay, then keep watching, bye bye, thank you.